बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ई मदरसा डॉट कॉम के एक और ट्यूटोरियल के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरा नाम आसिम जावेद और इस ट्यूटोरियल में हम लोग एक Curve Shape बनाएंगे और आप लोग उसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने किसी भी प्रोजेक्ट में। अम, इस वक्त जो आप वॉलपेपर आप लोग देख रहे हैं डेस्कटॉप के ऊपर, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं फ्रॉम Facebook dot E Madrasa dot com से और आप इसको, अ, दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। And I am gonna close this. और यहाँ पे आप लोगों को ये जो वॉलपेपर है, अ, ये नज़र आएगा और आप इसको यहाँ पे क्लिक कीजिए and you can download in high resolution from here. आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सो, अ, हम लोग यहाँ पे जो शेप बनाएंगे वो हमारे पास ये जो Curve Shape है ये बनाएंगे। एक्सीडेंटली मैंने यहाँ पे ये जो टेक्स्ट इफेक्ट बनाया था <laughs> इसको भी मैं कवर करूँगा। अ, ये काफ़ी अच्छा टेक्स्ट इफेक्ट बन गया था, तो I was, uh, thinking that I should share this with you guys कि हम लोग किस तरह इस टेक्स्ट इफेक्ट को बना सकते हैं। सो, इस ट्यूटोरियल के लिए हम लोग यहाँ पे ये हमारे पास ये जो शेप है इसको मैं, अ, कवर करूँगा और हम लोग इसमें, अ, कोशिश करेंगे कि हम लोग इसको अचीव करें। आप लोग इसको इसी तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं या आप लोगों के पास कोई भी आइडिया है तो आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए मैं जाऊंगा इनटू फाइल मेन्यू, न्यू, और यहाँ पे मैं एक फाइल ले रहा हूँ which is twelve eighty by seven twenty. इसकी जो रेजोल्यूशन है यहाँ पे वो 28.35 है। आप, आप लोग जो हैं वो इसको अपनी, अ, जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक ले सकते हैं। आर जी बी कलर मोड और इसका जो बैकग्राउंड है that's white. I am gonna press okay. और यहाँ पे इस, अ, इस शेप को अचीव करने के लिए हमें जो एक और चीज़ चाहिए वो है ग्रिड्स। हम इसको ओपन करेंगे। हम लोगों ने अभी तक किसी भी ट्यूटोरियल में ग्रिड्स का इस्तेमाल नहीं किया। So we going to view, show and grids. मैं यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि हम लोग, अ, यहाँ पे Photoshop सी एस फोर का इस्तेमाल कर रहे हैं और, अ, ये मिडल ईस्ट वर्जन है। अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं so you can download from I T Jannat dot com या फिर आप लोग इसको डायरेक्टली फ्रॉम ई मदरसा डॉट कॉम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो, हम लोग यहाँ पे इसको जूम इन करेंगे एक्चुअल पिक्सल में ताकि आप लोगों को इसके बारे में क्लियर व्यू नज़र आ सके और आप लोग इसको अचीव कर सकें। मैं इसको एक और दफ़ा जूम करूँगा और हम लोग इसको बनाने के लिए जो टूल यूज़ करेंगे that's pen tool. Make sure कि इसका जो शेप का ऑप्शन है वो चूज़ है और यहाँ पे हमारे पास जो create a new shape layer है वो चूज़ है और हमारे पास यहाँ पे जो ऑटो ऐड एंड डिलीट का ऑप्शन है वो भी चूज़ है, क्योंकि अगर आप लोगों का, अ, ये ऑप्शन चेक नहीं होगा तो अगर हम लोग इसमें नोड्स ऐड करना चाहते हैं लाइक, अ, फ्री पेन टूल हम लोग यूज़ करना चाहते हैं, फ्री फॉर्म पेन टूल या ऐड एंकर पॉइंट करना चाहते हैं तो ये नहीं हो सकता अगर ये अनचेक है। सो, हम लोग यहाँ पे पेन टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं यहाँ पे हमारे पास ये जो दो बॉक्स हैं इनका इस्तेमाल करूँगा और इनका इस्तेमाल करते हुए मैं यहाँ पे एक नोड बनाऊँगा और इस नोड को बनाने के बाद मैं अपने कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करूँगा और मैं यहाँ पे एक निशाना लगाऊँगा <laughs> और मैंने यहाँ पे एक और नोड बनाई है and I press shift again और मैं यहाँ पे एक और नोड बनाऊँगा। सो इस वक्त हम लोगों ने एक एल शेप में, it's not L, ये एक उल्टा एल है जिसको हम लोगों ने यहाँ पे शेप बनाई है। इसको मैं थोड़ा सा और जूम इन करूँगा ताकि आप लोगों को और भी ज़्यादा क्लियर नज़र आ सके। आ, हम लोग यहाँ पे हमारे पास ये जो सेंटर नोड है, सेंटर लाइन है, ये जो जॉइंट है इन दोनों का, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। ओके, और अब मैं यहाँ पे इस शेप को बनाने के लिए मैं यहाँ पे अपने कीबोर्ड से कंट्रोल को प्रेस करूँगा और इसको थोड़ा सा मैं नीचे की तरफ मूव करूँगा, like like here, like this. अब ये जो ये जो शेप है ये ना आप लोगों को बिल्कुल सेंटर पॉइंट में मिलेगी और ना ही यहाँ पे नीचे मिलेगी। So it's it's kind of little bit away from this joint, ये इस जॉइंट से थोड़ी सी दूर है। उसको जूम आउट करूँगा, press alt from your keyboard and zoom out. Okay, so हम लोगों ने इसको जूम आउट किया है और इस तरह हम लोगों ने इस शेप को बनाया है। I'm gonna take my pen tool again और मैं यहाँ पे हमारे पास ये जो आ, हमारी जो फर्स्ट नोड थी उसके ऊपर मैं क्लिक करके इसको जॉइंट बनाऊंगा और ये एक पूरी शेप बनेगी। वंस it done, जब ये आप लोग इस तरह बना लेंगे तो उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे एक और नोड ऐड करनी है। So what I am going to do is to I am gonna take my add anchor point tool और मैं यहाँ पे एक नोड बनाऊंगा। Press control from your keyboard और इसको मैं थोड़ा सा राउंड करूंगा। राउंड करने के बाद मैं यहाँ पे नीचे एक और नोड बनाऊंगा और I am gonna press control from my keyboard और मैं इसको भी यहाँ से शेप बनाऊंगा। So it's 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 kind of this shape, ये इस तरह की एक शेप बनेगी। If you want so you can adjust this one here a little bit like this. Okay, so हम लोगों ने इस तरह एक शेप बनाई है। I am gonna fill it with the background colour, control backspace. अगर आप लोगों के पास ब्लैक कलर नहीं है so you can reset by pressing D N X key. अब मैं इसको यहाँ पे एक्चुअल पिक्सल करूँगा तो हम लोगों ने कुछ इस तरह की एक शेप बनाई है। सो, अब आप लोगों को वो जो कर्व है वो इतनी ख़ास नज़र नहीं आएगी क्योंकि हम लोग टोटली जो हमारे पास जूम था उसमें हम लोग काम कर रहे थे। मैं यहाँ पे हमारे पास ये जो ग्रिड है इसको हाइड करूँगा, go to view, show and grids को अनचेक करूँगा। So this is what we have. लेकिन हम लोगों को कुछ इस तरह की शेप जो है उसको अचीव करना है। उसके लिए मैं यहाँ पे ऑल्ट को प्रेस करूँगा और मैं यहाँ पे क्लिक करके इसकी एक न्यू कॉपी करूँगा। सो, उसके लिए मैं यहाँ पे अपने कीबोर्ड पे जो ऑल्ट का बटन है उसे प्रेस करूँगा और इसकी एक और कॉपी लूँगा जो कि आप लोग कंट्रोल जे को प्रेस करके भी ले सकते हैं। ओके, अब हम लोगों ने जब इन दोनों शेप्स को ज्वाइंट करना है तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले इसको ट्रांसफॉर्म करेंगे to edit transform path and flip horizontally. इन दोनों को मैं ज्वाइंट करूँगा हियर, अपने कीबोर्ड से मैं एरो को प्रेस करूँगा one time and this is what we have. इन दोनों को आप लोग कंट्रोल ई की मदद से मर्ज भी कर सकते हैं। So this is my shape जो कि मुझे चाहिए यहाँ पे। ऑलराइट, अब इसके ऊपर मैं uh, इसकी जो लेयर है उसकी एक और कॉपी लूँगा और मैं इसकी कॉपी के ऊपर काम करूँगा और यहाँ पे मैं इसके ऊपर जो सबसे पहली चीज़ अप्लाई करूँगा that's gradient overlay, और मेक श्योर कि इसका जो एंगल है दैट्स 90। ओके, उसके बाद हम लोग इसका जो ग्रेडियंट है उसको चूज करेंगे। इसमें जो सबसे पहले कलर हम लोग ऐड करेंगे, for this tutorial I add five, I add five four five four five four. Okay, हल्का सा एक ग्रे कलर है and I am gonna press okay. और इसका जो दूसरा पार्ट है उस पर भी मैं uh, एक कलर ऐड करूंगा which is gonna be A D A D A D and I am gonna press okay. और इसका जो सेंटर कलर है उसमें जो मैंने कलर ऐड किया है that's gonna be E E E E E E, जो कि हाफ वाइट है और मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। I am gonna press okay, press okay again, और इसमें मैं ड्रॉप शेडो का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ड्रॉप शेडो के लिए हम लोगों ने चूज़ किया है multiply, colour is gonna be black, और इसकी जो ओपेसिटी है उसको मैं थोड़ा सा चेंज करूँगा, इसको अबाउट 60 is perfect. इसका जो डिस्टेंस है दैट्स गोना बी 5, इसका जो सेपरेट है दैट्स गोना बी 0, और इसका जो साइज है वो रहेगा 5। मेक श्योर कि इसका जो एंटी अलाइज है वो चेक है। ऑलराइट, इसका जो ग्रेडियंट है उसमें हम लोगों ने जो सेटिंग की है that's gonna be normal, opacity is 100%, इसका जो स्टाइल है वो लीनियर है, इसका जो एंगल है वो 90 है और इसका जो स्केल है वो 100 है। ओके, नॉर्मल है, so it's a normal setting. I am gonna press okay और इसको आप लोग इस तरह इस शेप को देख सकते हैं। So this is what we have. So ये जो हमारी शेप है ये रॉ शेप है। अब इसको मैं यहाँ पे मूव कर सकता हूँ, यानी I am gonna minimise this, और यहाँ पे इसको मैं, अ, एडिट, ट्रांसफॉर्म और फ्लिप वर्टिकली करूँगा और इसको मैं यहाँ पे एडजस्ट करूँगा about here ओके, अब इसमें आप लोग ये जो बैक साइड पे देख रहे हैं, ये जो ब्लैक आपको नज़र आ रहा है जो कि इसको प्रॉपरली राउंड करता है, उसके लिए हम लोगों ने एक राउंडेड रेक्टेंगल टूल का इस्तेमाल किया है। And let me see, it's good. और इसको मैं ब्लैक फिल करूंगा। मेक श्योर कि आप लोगों ने इसको सो लाइक this आप लोग इसको राउंडेड कर सकते हैं। सो, मैं इसको यहाँ पे इन दोनों को चूज करूँगा और इसको मैं यहाँ पे एडजस्ट करूँगा लाइक this. और ये जो हमारी लेयर है ये इस लेयर से नीचे होगी। So I am gonna close this tab और इसको मैं यहाँ पे बॉटम में एडजस्ट करूँगा लाइक this. सो हमारी ये जो शेप है ये रेडी है और इस तरह आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं अपने आ, किसी भी ट्यूटोरियल के लिए या फिर आप लोग अपने किसी भी प्रोजेक्ट के लिए इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका जो ड्रॉप शेडो है, जैसा कि ये शेप ऊपर है तो इसको मैं थोड़ा सा चेंज करूंगा, इसका जो डिस्टेंस है उसको मैं कम कर सकता हूँ। ओके, बस ओके। सो आप लोग इस तरह इस शेप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आ, हमारी ये जो दोनों शेप्स हैं इनमें एक बड़ी है और एक छोटी है, इसलिए आप लोगों को थोड़ा सा फ़र्क नज़र आएगा। But this is the way to achieve this effect. आप लोग uh, इस तरह इसको अचीव कर सकते हैं, अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope you learn something from this tutorial. This is very quick tutorial. मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग uh, हमें ज्वाइन करना चाहते हैं on Facebook, so you can join us on Facebook which is Facebook dot e Madrasa dot com, या फिर आप लोग हमारी जो हेल्पिंग वेबसाइट्स हैं like I T Jannat dot com, आप लोग यहाँ पे भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग हमें ज्वाइन कर सकते हैं on YouTube which is YouTube dot com slash Photoshop in Urdu. यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ एक और चीज़ शेयर करना चाहता हूँ जाते जाते कि हम लोग जो ट्यूटोरियल का इमेज पोस्ट करते हैं उसको मैं अक्सर उस वक्त पोस्ट करता हूँ जब मैं ये सोचता हूँ कि मैं इस ट्यूटोरियल को शेयर करना चाहता हूँ और मैं इसको शेयर कर सकता हूँ अपने स्टूडेंट्स के साथ। लेकिन उसकी जो इसकी जो तरतीब देनी होती है, उसको जो डिज़ाइन करना है, उसकी जो रिकॉर्डिंग है और उसकी जो सेटिंग है, उसके लिए मुझे काफ़ी टाइम चाहिए होता है और कभी कभार इतना टाइम नहीं होता कि मैं दो या तीन दिन के बाद मैं आपको एक ट्यूटोरियल जो है वो उसको अपलोड कर सकूँ। सो उसके लिए काफ़ी दिन लग जाते हैं। I am very sorry about this but आपका जो ट्यूटोरियल है वो आप लोगों को मिल जाएगा। और एक और बात यह है कि मोस्टली जो स्टूडेंट्स क्वेश्चन करते हैं वो ये होता है कि Photoshop सी एस फोर को कहाँ से डाउनलोड किया जाए, Photoshop सी एस थ्री को कहाँ से डाउनलोड किया जाए, और उसके जो लिंक्स और वीडियोस जो हैं वो अवेलेबल हैं ऑलरेडी, फेसबुक ग्रुप में भी अवेलेबल हैं और यूज़र वहाँ पे कमेंट्स भी करते हैं। तो अगर आप लोग किसी भी जगह पे ये क्वेश्चन देख रहे हैं कि मैं Photoshop सी एस थ्री को कहाँ से डाउनलोड करूँ या Photoshop C S four Middle East version को कहाँ से डाउनलोड करूँ, और आप लोगों के पास उस वीडियो का लिंक भी है या आप लोग उसको देख रहे हैं, तो आप लोग प्लीज़ उसे अप कर दीजिए। तो आप लोग प्लीज़ उसे अप कर देंगे, लाइक here अगर आप इसको अप कर देंगे तो ये जो पोस्ट है ये टॉप पे चली जाएगी। इसका फ़ायदा ये है कि जो न्यू स्टूडेंट्स आते हैं उनको जो ट्यूटोरियल्स हैं और जो नई चीज़ें हैं वो पता नहीं चलती। लाइक अब हमारे पास जो लेटेस्ट ट्यूटोरियल इस वक्त ये जो आ रहा है वो यहाँ पे काफ़ी नीचे है। सो न्यू यूज़र्स को नहीं पता चलता कि ये जो ट्यूटोरियल है ये आ चुका है या फिर ये आ, आने वाला है, क्योंकि मैं इसके ऊपर कोई भी डेट मेंशन नहीं कर सकता कि मैं फलां डेट को ये जो ट्यूटोरियल है इसको अपलोड करूँगा, because there is no fix timing for for any kind of tutorial. So अगर आप लोग इसको just like this you write up, oops, up, और आप इसको एंटर कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे टॉप पे चला जाएगा और ऑटोमेटिकली यूजर्स को न्यू पोस्ट के बारे में पता चल जाएगा। इसके अलावा हमारे पास ये जो पोस्ट हैं, like here this is very nice image, ये जो पोस्ट्स हैं ये एक यूजर डिजाइंड इमेज है। uh, मैं आपको इसका ट्यूटोरियल भी अवेल कर सकता हूँ और मैं आप लोगों को इसके बारे में भी बता सकता हूँ, बट जिस यूज़र ने ये इमेज बनाई है अगर आप उनसे कांटेक्ट करेंगे तो आप लोगों को इस इमेज के बारे में परफेक्ट इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। इसी तरह बहुत सी ऐसी इमेजेस हैं लाइक this, और हमारे पास ये जो इमेजेस हैं इनमें कुछ ऐसे काम हैं जो कि यूज़र्स ने किए हुए हैं और कुछ ऐसी इमेजेस हैं जो कि उन्होंने कहीं से ले गए मिक्स की हुई हैं। तो आप लोग अगर इमेजेस के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं सो वो जिस यूज़र ने उसके उसको अपलोड किया है आप लोग उसके उससे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी जो ग्रुप्स हैं इसमें कोई भी इमेज या कोई भी लिंक्स इस वक्त हम लोग को पोस्ट नहीं करने दे रहे, क्योंकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो कि जोक्स और शायरी और इस्लामिक पोस्ट और इसके अलावा इमेजेस और ऐसी चीज़ें अपलोड करते हैं जिससे हमारी जो पोस्ट हैं वो नीचे चली जाती हैं और न्यू स्टूडेंट्स को बिल्कुल पता नहीं चलता कि ट्यूटोरियल आ रहे हैं या आ चुके हैं। सो this is why We we close all of the posting options. So um, I'm sorry about this, but soon we will start posting. Um, I hope you learn something from this tutorial. Uh, अगर आप लोग हमें ज्वाइन करना चाहते हैं so you can join us और हमारा जो नेक्स्ट ट्यूटोरियल होगा वो इंशाल्लाह हम लोग uh, इस डिज़ाइन के बारे में करेंगे। ये जो हमारे पास टेक्स्ट इफेक्ट है it's it's kind of a glowing but it's really nice. So हम लोग uh, इसके बारे में पढ़ेंगे कि आप लोग किस तरह ये टेक्स्ट इफेक्ट डिज़ाइन कर सकते हैं।